Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो वन इकोसिस्टम वाल में नया वाला सिस्टम है वहाँ पर हम किस तरीके से अपने बन को यूज़ कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर आपको चार पाँच ये छः प्रोडक्ट मिलते हैं। पहला है बन अकेडमी, दूसरा वन फॉरेक्स, तीसरा वन चैरिटी, वन ब्योज, वन बीटा और डील सेकर। तो डील सेकर का यूज़ जैसे हम अभी तक करते चले आ रहे थे, यहाँ पर प्रोडक्ट की बाइंग सेलिंग कर सकते हैं with one and fiat combination. तो वन आपके पास अवेलेबल है, फिएट के कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर बाइंग सेलिंग करेंगे। पेमेंट को डिपॉजिट और विड्रॉल करने वाला फीचर इसमें मिलेगा, ऐसा अभी सुनने में आ रहा है। बाकी जब लाइव हो जाएगा तो आपको पता चलेगा। वन बीटा की बात करते हैं तो यहाँ पर आप यूरो प्लस वन के साथ में जो ब्यूटी प्रोडक्ट हैं, कुछ जेल वगैरह हैं, पाँच छः प्रोडक्ट हैं, उनको अभी बाय सेल कर सकते हैं। आने वाले टाइम में और प्रोडक्ट भी यहाँ पर ऐड होने की उम्मीद लग रही है, तो जैसे ही जैसे चीज़ें आएंगी पता चलता रहेगा। अब बात करते हैं वन ब्योज़ की। तो वन ब्योज़ में होटल पॉइंट है। अगर आप ट्रैवल करते हैं एक देश से दूसरे देश या फिर बड़े बड़े मेजर सिटी में, तो वहाँ पर आप वन ब्योज़ के होटल पॉइंट को यूज कर सकते हैं। इन पॉइंट को लेने के लिए आपको फिफ्टी परसेंट फिएट और फिफ्टी परसेंट यूरो में पैकेज बाय करना पड़ता है, जिससे आप स्टे कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मंथली, ईयरली और हाफ ईयरली के सब्सक्रिप्शन हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन बाय कर लेते हैं और ट्रैवल नहीं करते हैं तो आपका जो यूरो फिएट है वो यूज़ हो जाएगा। लेकिन अगर आप ट्रैवल करते हैं तो आपको यहाँ पर ट्रैवलिंग में कुछ बेनिफिट मिलेगा। बाकी एज सच को ऐसा कोई बेनिफिट नहीं है कि आपके बन हैं आप उन्हें यूज़ कर कर सकते हैं या कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं बन अकेडमी की। तो बन अकेडमी में आप एजुकेशन लेंगे, आ, मतलब एजुकेशन पैकेज को परचेज़ करेंगे और एजुकेशन लेंगे। वहाँ पर जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे तब आपको एडिशनल प्रमोशनल टोकन मिलेंगे और उन टोकन को ही फिर आप डील सेकर पर यूज़ कर पाएंगे कॉइन को। वन फॉर एक्स की बात करें तो वन फॉर एक्स में आप फिएट के और वन के कॉम्बिनेशन से यहाँ पर कुछ सिग्नल्स मिलेंगे। यहाँ पर भी आपको मेंबरशिप बाय करनी पड़ेगी वन मंथ या फिर three month, yearly, half yearly जो भी सिस्टम रहेगा, और उसमें आपको सिग्नल दिए जाएंगे कि कब बाय करना है, कब सेल करना है, इस टाइप की कुछ चीज़ें रहेंगी। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर वन को यूज़ करके ट्रेडिंग कर पाएंगे, तो ऐसा तो नहीं है। यहाँ पर केवल मेंबरशिप बाय करने का ही फीचर मिलेगा। वन चैरिटी, वन चैरिटी में आप जो है डोनेशन कर सकते हैं one plus euro one plus fiat के कॉम्बिनेशन से। तो देखिए जिन लोगों के पास वन थे उन्होंने ख़रीदे थे और ये सोच कर रखे थे कि हम वन को कभी कन्वर्ट कर पाएंगे और फिएट में कन्वर्ट कर पाएंगे, तो वो ऐसा तो यहाँ पर हमें कोई इंडिकेशन नज़र नहीं आ रहा। वन फॉरेक्स में आप मेंबरशिप बाय कर सकते हैं ट्रेडिंग सिग्नल के लिए। अगर आप देखें अभी एग्जिस्टिंग में तो आपको ज़्यादातर ट्रेडिंग व्यू पर सभी सिग्नल्स वगैरह जो हैं वो फ्री में अवेलेबल हो जाते हैं। कुछ पेड भी रहते हैं लेकिन उनकी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, सभी काम फ्री से हो जाता है।
तो वन फॉरेक्स तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए वर्थ होगा, लेकिन जो बिगनर्स हैं उनके लिए यहाँ पर काफ़ी हेल्प वन फॉरेक्स से मिलने वाली है। वन व्यूज़ की बात करें तो जो लोग ट्रैवल करते हैं, जिनके पास खूब पैसा है, वो इसको यूज़ कर पाएंगे फिएट और बन के कॉम्बिनेशन में। लेकिन जिनके पास इतना ही पैसा नहीं कि वो ट्रैवल कर रहे हैं या इंटरनेशनल ट्रिप का प्लान कर रहे हैं, तो उनके लिए वन व्यूज़ भी आ, कोई ख़ास फ़ायदे नहीं देगा। अगर हम बात करें वन बीटा की तो इसमें कुछ गिने चुने प्रोडक्ट हैं, चार पांच प्रोडक्ट हैं। तो आगे जब प्रोडक्ट की लिस्ट आएगी या नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स यहाँ पर बढ़ेंगे तो इसका यूज़ आम लोगों के लिए बढ़ेगा। अब डील सेकर की बात करते हैं तो डील सेकर पर अगर हम देखें प्रोडक्ट जो है अभी तक की जो मर्चेंट की कंडीशन थी उसमें दस रुपये का प्रोडक्ट सौ रुपये में बिक रहा है, इस टाइप की कंडीशन थी। तो अगर ऐसे ही रहा तो डील सेकर का कुछ नहीं होने वाला। लेकिन अगर कंपनी यहाँ पर कुछ स्टेप आगे लेकर आए, जैसे मर्चेंट पूल की बात कर रहे हैं, लोगों को बन के बदले में पेमेंट मिलेगा, बन को जो नॉन बन मेंबर्स हैं वो प्रोडक्ट बाय करेंगे। डील सेकर पर प्रोडक्ट की कॉस्ट जो एग्जिस्टिंग कंपटीटर हैं जैसे फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, उससे अगर सस्ते प्रोडक्ट मिलेंगे तो नए यूज़र यहाँ पर आएंगे, प्रोडक्ट को परचेज़ करेंगे और उसके बदले में लोगों से वन भी वो खरीदेंगे। तो यहाँ पर वन को फिएट में कन्वर्ट करने का एक चांस मिलेगा। तो अब डील सेकर एकमात्र ऐसा जरिया है जहाँ पर आपको वन को फिएट में कन्वर्ट करने का अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, और वो तब मिलेगी जब वन इकोसिस्टम कंपनी खुद अपने प्रोडक्ट लेकर आए, अपनी ब्रांडिंग के साथ प्रोडक्ट उतारे और इनके प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में एग्जिस्टिंग कंपटीटर्स जो हैं उनसे कम रेट पर डील सेकर में प्रोडक्ट अवेलेबल हों। जैसे अगर हम बात करें फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन की, तो अगर हमें एक लैपटॉप परचेज़ करना है जिसकी मार्केट में कॉस्ट है फोर्टी थाउजेंड और अगर वो हमें अमेज़ोन पर मिलता है फोर्टी टू थाउजेंड का और फ्लिपकार्ट पर मिलता है थर्टी नाइन थाउजेंड का, तो हम अमेज़ोन को छोड़कर फ्लिपकार्ट पर जाएंगे। तो ठीक वैसे ही अगर कोई फोर्टी थाउजेंड का प्रोडक्ट है और वो हमें अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पर फोर्टी का ही मिल रहा है तो हम उससे बाय करेंगे। लेकिन अगर हमें डील सेकर पर वो थर्टी एट का या थर्टी नाइन का मिलेगा तब हम डील सेकर की तरफ सोच सकते हैं कि हाँ, हमें जो है वहाँ पर कॉस्टली कॉस्ट इफेक्टिव जो है प्राइस मिल रहा है, यानी कि सस्ता प्रोडक्ट मिल रहा है और उसके साथ साथ एक रिलायबिलिटी ट्रस्ट भी मिल रहा है। तो जो बन के मेंबर हैं वो तो यहाँ पर शॉपिंग कर सकते हैं, लेकिन जो नॉन बन मेंबर्स हैं वो एक बार सोचेंगे ज़रूर। तो best let's let's hope for the best, देखते हैं आगे क्या आता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.